हेलो दोस्तो एक्जाम के डिप सेनल में आपका स्वागत है मेरा नाम है अंकुष इसमें दोस्तो हम जानेंगे अकर्ड का हिंदी अर्थ क्या होता है तो इसका हिंदी मतलब होता है दोस्तो to be in agreement on every point यानि हर बिंदू पर किसी चीज से सहमत होना या दो चीजों के बीच में समझोता होना ठेक है तो किसी के बीच agreement जो होता है यानि जो समझोता होता है उसके उपर अगर सभी सहमत हो जाएं तो उसको हम क्या बोलते हैं उसको occurred बोलते हैं जैसे sentence है claim that the newspaper court does not occurred with what he actually said यानि कि जो newspaper का quote है वो does not occurred यानि वो जो समझोता है उसके साथ match नहीं खाता यानि जो newspaper claim करता है वो उसके newspaper में जो news दिखाई जाती है जो quote होता है वो उसके साथ सहमत नहीं होता है यानि हर point पर मिलता नहीं है जोट बोल रहा है ठीक है तो newspaper क्या है जूट बोल रहा है जो उसने समझोता किया यानि जो बात वो कह रहा है उसके साथ मैच नहीं हो रही या फिर दूसरा sentence है hoped to bring about peace occur between the warning nation यानि जो यूदरत राष्ट रहे है यानि यूद कर रहे हैं आपस में उमीद की जा रही है bring about लाने की पीस अकर यानि एक सांती समझोता पीस का होता है सांती अकर का मतलब होगा समझोता यानि की एक सांती समझोता लाने की कोशिस की जा रहे है यूदरत राष्टों के बीचे यूद करने वाले राष्टों के बीचे तो किसी समझोते पर पहुंचना या हर बिंदू से सहमत होना क्या कहलाता है अकड कहलाता है वीडियो पसंद आए जाए लाइक, सेरे सबस्क्राइब, जरूर्ट करें थैंक्स फर वाचिंग